जो शिप्पुरी विधान सभा रही है ये सिंधियाओं का गड़ भी रहा है शिप्पुरी में सिंधिया परिवार ने जो पर्चम नहराया है इस बार भी हम देखेंगे कि जनता का क्या रुख रहेगा क्या इस बार भी सिंधिया परिवार आएगा सरकार सरली है हमारे शूपरी की जिए आलत है कि कच्छी रोड़ा पड़ी है धूल खारा है हम लोग नालिया हो रही है ना अपना नल्ला साप हुआ है आने वाले सरकार में आप किसे वोड़ देना चाहेंगे किसकी सरकार देखना चाहते है आप रोजगार की क्या स्थिती है शिवपूरी में और इससे अवासा करना भी बेड़ता है कि यह कुछ कर पाई शिवपूरी में पिछले पात सालों में क्या विकास का रहे है और क्या उम्मेदे की थी और क्या देखने को मिला अपको आपको इसस इप्री में भी ब्लड़य है और सुछ काम भी अदूरे काहँगै आने माले झजी नु थी सफे अब जब सरकार बदलेगी और नए काम करेगी पुरानी सरकार हो गई उनको मालों जनता बीवकूब है हर बार बना देती है हम बैठके राज करते हैं उसकी कंपलेंट करूंगा मैं जरू मैडम जी मरी आप से बीडियो पर उतके बेज़े ना मेरे मकान किसी दिन टूटेगा मैं इस दिन घोली मारूंगा उसमें पार सरकार पल्टेगी और कॉंग्रेस का पर्चम लहराता दिखाई देगा शिप्पुरी में जानेंगे हम हमारी पूरी रिपोर्ट में